नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Law Guru में। मैं Anurag Rishi और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे types of teaching method के अंदर clinical method of teaching की, जिसमें हम बात करेंगे इसकी meaning की, फिर हम देखेंगे इसके मेन ऑब्जेक्टिव और लास्ट में हम कवर करेंगे programmes of clinical method. तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो शुरू करते हैं। Clinical method में सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी meaning की। दोस्तों, जैसे कि इसके नाम से ही पता लगता है, clinical method बात करता है प्रैक्टिकल की, जो कहता है student have to understand and assimilate responsibilities as a member of public service in the administration of law. यानी कि स्टूडेंट्स को पब्लिक सेक्टर के अंदर, पब्लिक सर्विस के अंदर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझकर उनको अंडरस्टैंड करके लोगों को समझाना होता है in the reform of law, in the equitable distribution of legal service in society. यानी कि लोगों को समझाना कि लीगल सर्विस कैसे डिस्ट्रीब्यूट की जाती है, कैसे लॉ को समझना होता है, कैसे लॉ को रिफॉर्म करना होता है। ये होता है clinical method of teaching. It means clinical method are as good as case for the better interest of all and specially for the poor class. यानी कि दोस्तों, इसको हम समझ लेते हैं कि जो लोग पुअर होते हैं, जिनको लॉ की नॉलेज नहीं होती, जो लेमैन होते हैं, उनको प्रैक्टिकली लॉ के बारे में समझाना, लॉ उनके लिए कैसे वर्क करता है ये बताना, उनको लॉ प्रोवाइड करवाना, ये होता है clinical method of teaching, जिसमें वॉलेंटियर्स कह लो या लॉ स्टूडेंट्स कह लो, वो वॉलेंटरली पार्टिसिपेट करते हैं और जो लेमैन हैं जिनको लॉ की नॉलेज नहीं है उनके लिए कुछ प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज करते हैं, उनको लॉ की नॉलेज या ये कहें उनकी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराते हैं। ये होता है clinical method of teaching. एक बार हम नज़र डालते हैं main objective of clinical method पे, उससे हमारा जो मेन ऑब्जेक्ट है clinical method का वो और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Main objective of clinical legal education is to place student into active and dynamic role to play in political, social and economic sectors for the country. It has the aim to make the legal education effective and to maintain balance between professionalism and value oriented traditional knowledge. यानी कि दोस्तों, अगर इन लाइन को हम पढ़ेंगे तो इसी समय इसका मेन ऑब्जेक्ट समझ में आ जाता है कि clinical method का मतलब होता है कि लोग जो हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो पार्टिसिपेट करें ताकि कि वो बाकी अदर लोगों को Legal Education की इम्पोर्टेंस को बता सकें, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकें। साथ ही साथ ट्रेडिशनल नॉलेज और प्रोफेशनलिज्म के बीच में वो बैलेंस बना सकें, वो हार्मनी बना सकें। ये होता है clinical method of teaching का मेन ऑब्जेक्ट।
अब हम बात करते हैं कि आखिर clinical method of teaching वो कौन-कौन से प्रोग्राम करती है जिसके थ्रू वो Legal Education को प्रमोट कर सके। तो दोस्तों देयर आर सम प्रोग्राम्स जो बताते हैं, जो सर्व करते हैं उस पर्पस को जिससे Legal Education को प्रमोट कर सकें, उसकी इंपॉर्टेंस जो है वो दूसरों तक पहुंचा सकें। पहला है दोस्तों इसमें legal aid. Legal aid services and legal literacy are important tools for professional education. यानी कि दोस्तों legal aid और लीगल लिटरेसी जो है वो एक इंपॉर्टेंट टूल है प्रोफेशनल एजुकेशन यानी कि लॉ के स्टूडेंट्स को लॉ समझने के लिए। By organising legal literacy camps, legal aid services can be provided to layman and lower class persons. यानी कि दोस्तों legal aid सर्विसेज प्रोवाइड करवाकर जो लेमैन है, जिनको लॉ के बारे में नॉलेज नहीं है, हम उनको भी लॉ की नॉलेज जो है वो प्रोवाइड करा सकते हैं, उनको लॉ के बारे में समझा सकते हैं। legal aid जैसे कि नाम से ही पता चलता है दोस्तों, legal aid यानी कि कानूनी सहायता पहुंचाना किसी व्यक्ति को जो इंसान सक्षम नहीं है यानी कि अक्षम है कानूनी सहायता पाने में, चाहे वो फिजिकली हो चाहे वो इकोनॉमिकली हो, उन तक कानूनी सलाह को पहुंचाना legal aid कहलाता है। जैसे कि हमने देखा होगा कि दिल्ली के कोर्ट्स में फ्री लीगल एड्स कैंप्स चलाए जाते हैं कि यानी कि अगर कोई व्यक्ति इकोनॉमिकली अफोर्ड नहीं कर सकता किसी एडवोकेट को, तो वो legal aid के थ्रू अपने काउंसिल को हायर कर सकता है। और ये क्यों किया जाता है? ताकि के लॉ को, ताकि के Legal Education को प्रमोट किया जा सके। दोस्तों दूसरा प्रोग्राम होता है legal literacy programme. ये प्रोग्राम वो प्रोग्राम होते हैं जो सीनियर लॉ फैकल्टी के द्वारा ऑर्गेनाइज किए जाते हैं और जो मेंबर्स होते हैं वो इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करते हैं ताकि कि उनके अंडर जो केसेस पेंडिंग है, उनके जो क्लाइंट्स हैं, उनको वो चीज़ें बताई जाए कि आखिर आपके केसेस में क्या चीज़ चल रही है, क्या होनी है, क्या होने वाली है, ताकि कि वो भी अपने केसेस से अवेयर हो सके, ताकि कि उनको भी अपने केसेस की इंफॉर्मेशन मिल सके। और ये क्यों किया जाता है? ताकि कि Legal Education को बढ़ावा मिल सके, ताकि कि जो लोग हैं जिनको पता नहीं कि वो केस क्यों हो रहे हैं, क्यों चल रहे हैं, क्या वजह है, उसके बारे में उनको इन्फॉर्मेशन मिल सके। थर्ड प्रोग्राम है legal survey. Legal survey is one of the part of legal literacy programme. It is the responsibility of law colleges and institutions to conduct legal survey to find out the real position in various sectors concerning law programs. यानी कि दोस्तों Legal Education को बढ़ावा देने के लिए लीगल सर्वे किए जाना चाहिए और ये कॉलेजेस और इंस्टीट्यूशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनकी जिम्मेदारी है कि ये सर्वे टाइम टू टाइम होता रहे ताकि कि लोगों को पता लगता रहे कि आखिर उनके एरिए में किस तरह की समस्या लोगों को हो रही है लॉ से रिलेटेड। एग्जाम्पल देते हैं कि अगर मान लीजिए हम लोग अपने एरिया में सर्वे करें कि अगर उनको कोई इन्फॉर्मेशन, कोई लीगल नॉलेज, कोई लीगल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हम उनको प्रोवाइड कराते, तो इस सर्वे से क्या पता चलेगा कि आखिर लोगों को कितनी नॉलेज लॉ की है, कितनी उनको होनी चाहिए, या क्या-क्या दिक्कतें उनको, क्या-क्या प्रॉब्लम्स उनको फेस करनी पड़ रही है due to lack of knowledge in the field of law.
So there are following programmes which are very important to serve the purpose of legal education. इसी के साथ आज की वीडियो समाप्त होती है। इस वीडियो के नोट्स का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो आप चाहें तो उस लिंक पे क्लिक करके उन नोट्स को डाउनलोड भी कर सकते हैं। साथ ही साथ हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने Facebook page का लिंक और अपने Instagram अकाउंट का लिंक भी डाल दिया है। तो अगर आपको कोई डाउट है तो हमें वहाँ पर जाकर हमें मैसेज करके अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं, नहीं तो आप लोग चाहें तो हमें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने डाउट को क्लियर भी कर सकते हैं। दोस्तों इसी के साथ साथ हम आप लोगों को एक बात और बताना चाहेंगे कि अगर आप लोगों को company law, environmental law, evidence act, CPC, CrPC जैसे लॉज की videos चाहिए तो हमने अपना दूसरा YouTube channel law lecture by Taruna Sharma के नाम से बना रखा है। उस चैनल पर हमने CPC, CrPC, evidence, interpretation of statute, human rights, company law, criminology और इन्वायरमेंटल लॉ जैसी बहुत सारी लॉ की videos अपलोड कर रखी है। तो अगर आप उन videos को देखना चाहते हैं तो आप उस चैनल पर जा सकते हैं। चैनल पर जाने के लिए आप इधर क्लिक करके डायरेक्ट चैनल पर जा सकते हैं। अगर आपको उस चैनल पर जाकर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ चैनल को शेयर जरूर करें। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।